नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। aparna yadav ने क्या अब भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलों को बढ़ा दिया है? क्या aparna yadav अब राजनीति में सक्रिय होने के लिए एक बड़ा कदम उठाते हुए नजर आ रही हैं? भारतीय जनता पार्टी ने जैसे ही aparna yadav को यूपी महिला आयोग का उपाध्यक्ष बनाया, तब से ही aparna yadav की नाराजगी चरम पर पहुंचती हुई नजर आई। क्या अब इस कड़ी में भारतीय जनता पार्टी एक बड़े धर्म संकट में नजर आ रही है कि aparna yadav को जिम्मेदारी तो दी, लेकिन aparna yadav ने इस जिम्मेदारी को कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की मजबूरी समझा और इसी लिहाज से देखा जाए तो aparna yadav नाराज नजर आ रही है अपने पद को लेकर। इस बीच में बड़े घमासान उत्तर प्रदेश में देखने को मिले। लोकसभा चुनाव के बाद से ही समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी और उनके सहयोगियों पर भारी पड़ती हुई नजर आ रही है। इस बीच भारतीय जनता पार्टी के नेता aparna yadav की नाराजगी की भी खबरें सपा को नई ताकत दे रही हैं। अपर्णा को बीते दिनों महिला आयोग का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया। सपा नेता akhileshyadav ने इससे जुड़े सवाल पर कोई खास टिप्पणी तो नहीं की, लेकिन पार्टी के अन्य नेताओं ने कहा कि स्वर्गीय नेताजी mulayam singh yadav की बहू के कद के मुताबिक ये पद बिल्कुल भी नहीं है। अब सवाल उठ रहा है कि क्या समाजवादी पार्टी बीजेपी में सेंधमारी की कोशिश कर रही है? क्या चाचा shivpalyadav की मुलाकात aparna yadav से इस और इशारा करती है कि shivpalyadav ही एक बड़ा जरिया बनते हुए नजर आएंगे? दरअसल आपको बता दें कि जैसे ही aparna yadav को ये पद मिला, aparna yadav समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव shivpalyadav के घर उनका आशीर्वाद लेने पहुंचे। लेकिन खबरों को तब हवा मिली जब ये कहा जाने लगा कि shivpalyadav से मुलाकात aparna yadav की यूं ही नहीं हुई है, बल्कि shivpalyadav के जरिए ही समाजवादी पार्टी में वापसी aparna yadav कर सकती है। इस बीच में aparna yadav के बागी तेवरों को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी बड़ा कदम उठाती हुई नजर आ रही है। भारतीय जनता पार्टी ने aparna yadav को मनाने के लिए जी जान मेहनत की। महिला आयोग की तरफ से देखा जाए तो उपाध्यक्ष यहां पर aparna yadav को तो बनाया गया, लेकिन महिला बाल विकास कल्याण मंत्री द्वारा aparna yadav से बातचीत भी करवाई गई ताकि aparna yadav की नाराजगी को दूर किया जा सके। लेकिन अब इस बीच aparna yadav ने दिल्ली में डेरा डाल दिया है। वे बीजेपी के आला नेताओं से मुलाकात कर रही हैं। अपर्णा के मामले में बीजेपी अब बड़े धर्म संकट में फंस चुकी है। अब देखना होगा कि आखिरकार क्या फैसला लिया जाता है।